नमस्कार दोस्तों, Rohit Study यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए 40 प्रश्न का जनरल नॉलेज लाया हूं। दोस्तों, इससे पहले मैं चार पार्ट अपलोड कर दिया हूं। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो आप यहीं से देख सकते हैं। दोस्तों, आप इन सब प्रश्नों को अवश्य सीरियसली लीजिएगा, क्योंकि जो SSC, CGL, UPSC, NTPC, railway, loco pilot, RRB और सभी अन्य प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को मैं आपके सामने ला रहा हूं। तो दोस्तों, हम बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। प्रश्न एक, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? उत्तर, एसिटिक अम्ल। आप ध्यान देंगे दोस्तों, सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। प्रश्न दो, मुमताज महल का असली नाम क्या था? उत्तर, अर्जुमंद बानो बेगम। मुमताज महल का असली नाम अर्जुमंद बानो बेगम था। प्रश्न तीन, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? उत्तर, ध्वनि से। दोस्तों, आप ध्यान देंगे, डॉपलर प्रभाव ध्वनि से संबंधित है। प्रश्न चार, मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? उत्तर, मेथोनोइक अम्ल या फार्मिक अम्ल। दोस्तों, आप ध्यान देंगे, मधुमक्खी के डंक में मेथोनोइक अम्ल या फार्मिक अम्ल पाया जाता है। प्रश्न पाँच, मालगुडी डेज पुस्तक के लेखक कौन हैं? उत्तर, आर के नारायण। मालगुडी डेज पुस्तक के लेखक आर के नारायण हैं। प्रश्न छः, बीस मेगाहर्ट्ज से बीस हजार मेगाहर्ट्ज आवृत्ति वाली ध्वनि को क्या कहते हैं? उत्तर, श्रव्य या ऑडिबल ध्वनि। दोस्तों, आप ध्यान देंगे, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज वाली ध्वनि को ऑडिबल ध्वनि या श्रव्य ध्वनि कहते हैं। प्रश्न सात, प्रश्न सात, निद्रा रोग पैदा करने वाला प्रोटोजोआ है? उत्तर, ट्रिपेनोसोमा। दोस्तों, आप ध्यान देंगे, निद्रा रोग पैदा करने वाला प्रोटोजोआ को ट्रिपेनोसोमा कहते हैं। प्रश्न आठ, पंछियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? उत्तर, ऑर्निथोलॉजी। पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। प्रश्न सात, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? उत्तर, बेंजामिन फ्रैंकलिन। आप ध्यान देंगे दोस्तों, तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया।
प्रश्न दस, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अंग्रेजों के सेना का नेतृत्व किसने किया था? उत्तर, हेक्टर मुनरो ने। सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर से जो युद्ध हुआ था उसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। प्रश्न दस, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं आत्मा किसे कहा है? उत्तर, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। आप ध्यान देंगे दोस्तों, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय व आत्मा संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। प्रश्न बारह, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? उत्तर, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। आप ध्यान देंगे, लॉर्ड हार्डिंग ने उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में बंगाल विभाजन रद्द कर दिया था। प्रश्न तेरह, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? उत्तर, रूस। दोस्तों, भिलाई इस्पात संयंत्र रूस की सहायता से स्थापित किया गया था। दोस्तों, यहाँ जो रूस लिखा हुआ है कहीं कहीं पर सोवियत संघ भी मिलता है, इसे आप कंफ्यूज नहीं होंगे। प्रश्न चौदह, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? उत्तर, चंद्रगुप्त द्वितीय। अब ध्यान देंगे दोस्तों, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। प्रश्न पंद्रह, किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? उत्तर, विज्ञान। आप ध्यान देंगे दोस्तों, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न सोलह, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? उत्तर, नाइट्रस ऑक्साइड, जिसका सूत्र होता है एन टू ओ। प्रश्न सत्रह, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र क्या है? उत्तर, एम जी कोष्टक में ओ एच कोष्टक बंद टू, यानी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। प्रश्न अठारह, दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की थी? उत्तर, अमंडसेन ने। दोस्तों, दक्षिणी ध्रुव की खोज अमंडसेन ने किया था। प्रश्न उन्नीस, मार्श गैस किसे कहते हैं? उत्तर, मीथेन को। मीथेन का सूत्र होता है C H four. Marsh gas methane को कहते हैं। प्रश्न बीस, ह्यूमरस नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? उत्तर, ऊपरी भुजा में। अब ध्यान देंगे दोस्तों, ह्यूमरस हड्डी ऊपरी भुजा में पाया जाता है।
प्रश्न इक्कीस, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच किस देश के हैं? उत्तर सर्बिया। आप ध्यान देंगे दोस्तों, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच सर्बिया देश के हैं। प्रश्न बाईस, धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? उत्तर चिकित्सा क्षेत्र। आप ध्यान देंगे दोस्तों, धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न तेईस, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था? उत्तर रोमर। आप ध्यान देंगे दोस्तों, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम रोमर ने ज्ञात किया था। प्रश्न चौबीस, भारत के प्रमुख समाज सुधारक राजा राम मोहन राय की समाधि कहाँ स्थित है? उत्तर ब्रिस्टल यानी ब्रिटेन में। आप ध्यान देंगे दोस्तों, राजा राम मोहन राय की समाधि ब्रिस्टल में है। प्रश्न पच्चीस, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में किसके द्वारा बदला जाता है? उत्तर रेक्टिफायर। दोस्तों आप ध्यान देंगे, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में रेक्टिफायर के द्वारा बदला जाता है। प्रश्न छब्बीस, तड़ित चालक किस धातु के बनाए जाते हैं? उत्तर तांबा। तड़ित चालक तांबा धातु के बनाए जाते हैं, इसे आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न सत्ताईस, किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? उत्तर सूर्य सेन ने। दोस्तों आप ध्यान देंगे, सूर्य सेन ने चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था। और दोस्तों सूर्य सेन पश्चिम बंगाल के क्रांतिकारी थे, इसे आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न अट्ठाईस, बरसाती यानी रेनकोट्स किससे बनाया जाता है? उत्तर पॉलीकार्बोनेट से। आप ध्यान देंगे दोस्तों, रेनकोट पॉलीकार्बोनेट से बनाया जाता है। प्रश्न उनतीस, बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी? उत्तर अलाउद्दीन हसन, बहमन शाह हसन गंगू ने। प्रश्न तीस, ग्रैफीन होता है? उत्तर कार्बन का नैनो प्रतिरूप। आप ध्यान देंगे दोस्तों, ग्रैफीन कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है। प्रश्न इकतीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? उत्तर आर के शनमुखम चेट्टी। दोस्तों स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री आर के शनमुखम चेट्टी थे।
प्रश्न बत्तीस, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? उत्तर, सुकुमार सेन। आप ध्यान देंगे दोस्तों, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। प्रश्न तैंतीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? उत्तर, बलदेव सिंह। आप ध्यान देंगे दोस्तों, स्वतंत्र भारत के प्रथम रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे। प्रश्न चौंतीस, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर, केसी नियोगी। आप ध्यान देंगे दोस्तों, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी थे। प्रश्न पैंतीस, विषाणु यानी वायरस क्या है? उत्तर, अकोशिकीय। आप ध्यान देंगे दोस्तों, वायरस अकोशिकीय होता है। प्रश्न छत्तीस, विषाणु यानी वायरस की खोज किसने की थी? उत्तर, इवानोव्स्की ने। आप ध्यान देंगे दोस्तों, विषाणु यानी वायरस का खोज इवानोव्स्की ने किया था। प्रश्न सैंतीस, जीवाणु यानी बैक्टीरिया क्या है? उत्तर, एक कोशिकीय। आप ध्यान देंगे दोस्तों, जीवाणु एक कोशिकीय है। प्रश्न अड़तीस, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? उत्तर, गैनीमीड। आप ध्यान देंगे दोस्तों, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमीड है। प्रश्न उनतालीस, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है? उत्तर, डिमोस। आप ध्यान देंगे दोस्तों, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह डिमोस है। सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमीड है और सबसे छोटा उपग्रह डिमोस है, इसे आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न चालीस, दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात है? उत्तर, सी एफ एंड्रयूज। आप ध्यान देंगे दोस्तों, दीनबंधु के नाम से सी एफ एंड्रयूज विख्यात है। तो दोस्तों, ये पांचवा पार्ट पूरा होता है। इसके बाद मैं छठवां पार्ट का वीडियो बना करके अपलोड करूंगा। दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और आप मेरा सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। तो चलता हूं दोस्तों, जय हिंद।